तो पहले तो हमारे जो यज्ञ मतलब होता है आहुति देना, मतलब शुभ कर्मों का आहुति। जो भी और सरल भाषा में इसको खोलें यज्ञ को, तो अच्छे काम के लिए अपना स्वीकृति देना, मनसा वाचा कर्मणा जितना प्रकार से आपसे हो जाता है, जो अच्छे को अच्छा बोलना और उसमें अपने भी आहुति देना। मतलब विद्यार्थी पढ़ रहा है तो सेवा के लिए पढ़े, गुरु सेवा कर रहे तो निस्वार्थ गुरु सेवा हो, खेती कर रहा है तो खेती को यज्ञ समान समझकर, यज्ञ भाव से आहुति समझकर कि प्रभु तूने इतनी बड़ी ये रचना बनाई है, ये कायनात बनाया है तूने, तो इतनी आहुति मेरी है, क्योंकि तू भविष्य में मेरे को इस धरती से बिछोड़ा देगा, मेरा ये पिंड शारीरिक जो ढांचा है ये नष्ट हो जाएगा, इसलिए मैं शुभ कर्मों की आहुति देते हुए तेरे रास्ते पर चलूं, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलूं। तूने जो ज्ञान अतीत में दिया है, अलग-अलग महापुरुषों के माध्यम से, शास्त्रों के माध्यम से, इस प्रकृति के माध्यम से जो तूने ज्ञान दिया है, इसको मैं धारण करते हुए इसके मार्ग पर चलूं, इसको आहूत करूं, हर कर्मों को, बच्चों को तैयार करूं, बच्चों, बेटा बेटी, पुत्र पुत्रियां, संतानों को तैयार करूं। ये राष्ट्र के लिए हैं, इस समाज के लिए हैं, इस मानवता के लिए हैं। मैं तो केवल निमित्त मात्र हूं। मेरे को तो भगवान ने माँ नहीं बनाया, पिता नहीं बनाया। पिता का जो है, माँ का जो रज, रज है, पिता का वीर्य है, ये बनाने वाला तो वो भगवान है। ये पूरे माँ का गर्भ बनाने वाला तो भगवान है। माँ के गर्भ तक उस प्राण बच्चे को स्वास्थ्य देने वाला, प्राणवायु पहुंचाने वाला, रुधिर शिरा और धमनी के द्वारा रुधिर पहुंचाने वाला, वो तो तेरी ही शक्ति है ना। तो वैज्ञानिकों का वैज्ञानिक है, गुरुओं का गुरु है, आचार्यों का आचार्य है, तो इंजीनियरों का इंजीनियर है। जहां इंजीनियरिंग खत्म होती है, जहां डॉक्टरी खत्म होती है, एक चिकित्सा का चिकित्सा शास्त्र जहां खत्म होता है, जहां ये ब्रह्मांड में जो खोज कर रहे हैं, अलग-अलग अन्वेषण रिसर्चों पर जो वैज्ञानिक लगे हैं, उनके विज्ञान जहां नष्ट होता है या समाप्त होता है, उनकी सोच का जो स्तर है वो खत्म होता है, वहां से ते-, ते-, तेरी कृति शुरू हो जाती है प्रभु। ऐसा भाव जो है ये, ये यज्ञ, यज्ञ स्वरूप है। तो ऐसा जो भी अ, मनुष्य काम कर रहा है, चाहे मैं गृहस्थी हूं या संन्यासी हूं, या आप इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, खेती हैं, माँ गृहिणी है, खाना बनाती है घर में, रोटी बनाती है माता बहनें, कितनी पुरुषार्थ करती है माता बहनें घर में, बुजुर्ग लोग हैं, जितने भी जो भी जिस काम में जिस कर्म में लगा है, उसको भगवान का कर्म समझकर, भगवान की सेवा समझकर, यज्ञ स्वरूप उसको समझकर उसमें अपनी आहुति दे रहा हूं। ऐसा भाव रखते हुए अगर हम उसको स्वतः करते हैं तो निश्चित है खुशियों का साम्राज्य हमारे जीवन में आ जाएगा। एक खुशियों का अलौकिक एक दृश्य, अ, हमारे अंदर, अ, सामने दिखने लगेगा। हम स्वयं भी उसमें खुशियों के साथ जीने लगेंगे और दूसरे को, अ, भी खुशियां देने के लिए हम, अ, तैयार हो जाएँगे। ऐसा लगता है ना, जैसे हमारे पूज्य स्वामी जी महाराज हैं, परम पूज्य स्वामी रामदेव महाराज जी हैं, तो गुरु जी देखा ना कैसे, कभी देखा कितने जीवन में कितना कार्य करते हैं, कितने 18-18 घंटा अपनी सेवाएँ देते हैं, तो देखा कभी उनके चेहरे में कभी निराशा, कहीं हतोत्साहित होना, कहीं निगेटिविटी, कहीं ऐसा देखा हमेशा, चाहे प्रतिकूलता है अनुकूलता है, कोई भी इतना मेहनत करके भी व्यक्ति खुश रहता है। लेकिन एक दूसरा उद्योगपति है, ऐसी स्थिति में नहीं दिखता, तो टेंशन होता है उनको, रात को सोते नहीं है, टेंशन होते हैं, बीपी, शुगर, अलग अलग बीमारियों की कर्म तो करते हैं भौतिक रूप से, लेकिन यज्ञ स्वरूप नहीं करने से उन कर्मों को तो फिर दुखी दुखी रहते हैं। दिन में मैंने तो काफी जो उद्योगपतियां व्यापारी हैं, आपने फिल्मी दुनिया वालों को देखो, पैसा तो उनके पास है, अर्थ तो उनके पास भी है, लेकिन कितने परेशान हैं बताइए, दुखी रहते हैं, बीमार हो जाते हैं, शरीर बेडौल हो जाता है, अलग अलग गलत काम करने लग जाते हैं, फिर कुछ समझ में नहीं आया तो जहर खा लेते हैं। तो ये भगवान के प्रति प्रीति नहीं होने से, आस्तिकता नहीं होने से ऐसी स्थितियाँ मनुष्य जीवन में आने लग जाती हैं। इसलिए इनका अभाव हो, इसलिए यज्ञ स्वरूप कर्म करने के लिए आह्वान भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा। अगला है स्वाध्याय का गुण।